आज मैं आप लोगों को यह प्यारे से शोल्स जो है वह सिखाऊंगी जो की वीड स्टीट से बने हैं हम लोग पहले इसकी स्वेटर्स जो है वह बना चुकी है और अब हम लोग इस इन शोल्स पर वर्क करेंगे बहुत ही डिफरेंट साइस का पैटरन है और यूनीक से यह शोल्स हैं जो के बहुत क्यूट और बहुत प्यारे लगते हैं यह इन दो कलर्स में जो है वो रेडी हैं और मैं आप इसके साथ का प्यार जो है वो बनाऊंगी औ और आपको इसके लिए जो मैटेरियल चाहिए वो 3-ply wool है, मैं अलीजे की wool यूज कर रही हूँ, आपको इसी भी अच्छी सी 3-ply wool यूज कर सकते हैं, और टू कलर्स जो हैं, वो मस्ट हैं, उसी से हमारे वीड स्टीचने प्रॉमिनेंट होना है, हुप नमबर में इसमें और आप हुप नमबर यूज कर सकते हैं, अगर आप बिलकुल निवबॉर्ण साइज बनाना चाहरे हैं, तो आप 2 mm और 2.5 mm हुज करेंगे, और अगर आप लोग 3-6 मन जो के यह साइज है यह बनाना चाहरे हैं, तो आप 3 mm और 3.5 mm हुज करेंगे, इसके इलावा आप लोटी बूल यूज करके, तो साइज को बड़ा भी कर सकते हैं, हम सबसे पहले सोल पर वर्क करेंगे, जैसा कि इस शूस में आपने देखा, मैंने डार्क कलर में सोल बना रहा है, तो हम सबसे पहले सोल पर वर्क करेंगे, और हम लोग डार्क ब्लू कलर सोल के लिए ले ले 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 chains करने के बाद हम लोग उने hook से जो second chain है वहाँ पर 2 half DC complete करने है Second chain में हमने 2 half DC complete कर लेने है Next 7 chains में हम लोग 1 half DC complete करेंगे 7 half DC हो जाएंगी हमारे पास Next 7 chains में 1, 2, 3 और हम लोग ये second last chain तक complete कर लेंगे हम लोग आगे हैं last chain पर और last chain पर हम लोगोंने 6 half DC बना लेने हैं Last chain में हम लोग एक ही chain में 6 half DCs बना कर increase करेंगे और ये हमारा front का part आजाएगा 1, 2, 3, 4, 5 और 6 Next 7 chains में हमने 1 half DC बनाया था तो अब हम लोग रिपीट करेंगे और असोल की second side पर work करते हुए 7 chains जो हैं उनमें 1 half DC complete कर लेंगे Last में हमारे पास वो chain है जहां पर हमने 2 half DC बना कर start किया था तो एंड हम लोग करेंगे 2 half DC से और यहां पर हमारे पास जो हमारे हील साइड है टो साइड है वहां पर हमारे पास 4 half DC हो जाएंगे जो first half DC की सबसे उपर वाली chain है वहां पर हम लोग slip stitch करके join कर लेंगे और इस तरह हमारे सोल का first round जो है वो complete हो गया है Next हम लोग chain 1 करके same इसी stitch में 2 half DC करेंगे one two two half DC हमने कर ली अब हम लोग यहां पर यहां पर भी increase करेंगे और front पर भी increase करेंगे और mid के हमारे जो seven stitches हैं वो same रहेंगे तो start हमने किया two half DC से next chain में भी हम लोग two half DC करेंगे यहां पर आप लोगों को एक trick बताती चलों कि अगर आप लोग hook number change नहीं करते और rule number change नहीं करते और size को small करना चारे हैं बहुत small करना चारे हैं किसी डोल के लिए बनाने के लिए तो आप single crochet से work कर सकते हैं और अगर आप hook change के बखेर size को बढ़ा करना चारे हैं तो आप यह वली row जो है वो DC से करेंगे तो automatically आपका जो shoes है उसका size soul का बढ़ा हो जाएगा two half DC हमने start लिया और next chain में भी हमने two half DC कर लिये next हमाई पर जो seven chains हैं उसमें हम हर chain में एक half DC करेंगे और आगे हमाई पर seven half DC आ जाएंगे seven chains में हमने seven half DC बना लिये हैं next हमारे पास front part आगया shoes का और front soul के पार्ट में हम लोग six stitches में two half DC करके increase करेंगे हम लोग six stitches में two two half DC बनाएंगे तो हमाई पास यह total twelve half DC बनेंगे six stitches में तो हमने two half DCs के six sets बनाने हैं त्री बन गे हैं त्री मसीद रहते हैं four five और अब हम लोग last increase करेंगे six next हमारे पास seven stitches same single half DC बनाने हैं one two three four five six seven आगे हमारे पास two stitches रह जाते हैं और उन two stitches में हम लोग increase करेंगे two two half DC करेंगे और इस तरह यहां पर four half DCs complete होंगे यह हमारा slip stitch है जो के हमने join करने के लिए किया था यहां पर वर्क नहीं करेंगे वरना आपके stitches increase हो चाहेंगे तो इसका धिहान आपने बहुत रखना है soul बनाते वे और हम लोग half DC की सबसे उपर वाली chain में slip stitch करके join कर देंगे हमारे two rounds जो है वो soul के complete हो चुके हैं अब हम लोग next third round start करेंगे two next stitch में single half DC होगा फिर next stitch में two half DC होगे और फिर next stitch में one half DC होगा तो हमने यह two sets बना लिए two half DC और one half DC के two half DC one half DC two half DC और one half DC यह हमने दो set complete कर लिए मिट के हमारे seven stitches जो हैं वो simple half DC के रहेंगे उनको complete कर लेंगे seven half DC complete होके हैं इस round के और अब मैं next increase करूंगी six sets हमारे बनेंगे two half DC और next stitch में one half DC यह हमारे six set complete होगे two half DC one half DC two one two one two one और हमारा last set है two और one का एक तफ़ा से चेक कर लें two one one two three four five six तो हमने six sets complete कर लिए two half DC और one half DC से next seven stitches हमारे same जैसे के previous rounds में था simple half DC के ही होंगे यहां पर काउंट करते हुए आपने दिहान रखना है कि यह सेट का जो आपने single स्टिच है इसको काउंट नहीं करना उससे आगे कि स्टिच को काउंट करना है one two three four five six seven और आगे हमने अपने टो पार्ट पर जो स्टिच इस हैं वहां पर two half DC और one half DC सेट के दो सेट बनाने हैं यह हमारा सोल जो है वो complete हो का है और यहां पर अगर आप लोग सेम इसी सोल से जो है वो बनाना चा रहे हैं इसी कलर सेた अपनी баз की याřन को नहीं करेंगे लेकिन जैसा के इस स्टिच में है कि मैंने डें चैंज कर दिया था है तो अगर आप लोग कलर चैंज करना चा रहे हैं तो आप लोग यांट को यहां पर कट कर देंगे ठीक है तो यह सोल जो है बहुत से शूस बैटरंस में यूज होता है और बहुत अच्छा है यह बहुत एजी भी है तो आप इस सोल के जरीए बहुत से खुद से उपर के डिजाइन जो है वो क्रियेट कर सकते हैं यहां पर हमारा सोल कंप्रीट होगे है मैं यान को कट करूंगी और अपना सेकंड कलर चाहिन अबर लोंगी जी सोल हमने कट कर लिया है और यह साइज आपने चेक कर लेना है सेम आपके शूस के सोल जो है वो बरापर होने चाहिए ताकि आपके शूस के साइज में फर्क ना आ और सेकंड कलर को मैं जॉइन कर लूँगे, स्लिप नॉट मैंने लगा ली है और आप किसी भी टो पार्ट से सेंटर से स्टेच में से इसको जॉइन करेंगे और जॉइन करने के बाद यहां पर हम लोगोंने बैक पोस्ट हाफ डिसी करने हैं और बैक पोस्ट हाफ डिसी करने के लिए मैं बैक साइड से इंटर करूँगी चेन के हुप को और सेकंड लूप में से हुप के एक लूप लूँगी और हम इसको complete कर देंगे तो ऐसे हम लोग करते हुए back loops के उस पर work करते हुए हम लोग back post half DC को complete कर लेंगे throughout the sole तो जो आपके पास look बनेंगी stitches की वो ऐसे हो कि यहाँ पर front में आपके पास blue chain आजाएगी और यहाँ पर आपका उपर back post जो है वो start हो जाएगा तो जब complete होगा तो यह यहाँ पर नीचे ऐसे linings नजर आती है और यहाँ पर आपका यह front का जो है वो sole part नजर आता है कि आपने different color में मनाया तो यह हम लोग full round complete कर लेंगे यहाँ तक यहाँ पर हमारे back post half dc's complete होते हैं और इसके first stitch में हम इसको strip stitch करेंगे और join कर देंगे तो यह हम लोग का shoes का जो upper part है वो start हो जाता है और अब हम लोग यहाँ पर stitches जो है उनको divide कर लेंगे इन tails को आप लोगों ने secure कर लेना अच्छे से stitches को divide ऐसे करेंगे कि हम लोग इस side पर भी 10 stitches में work करेंगे और front post half dc हमारा होगा और फिर next यहाँ पर भी हम लोग बैग के 10 stitches को जो है वो simple में करेंगे और जो front के हमारे पास stitches हमारे बनते हैं total 20 उनको हम लोगों ने weed stitch के साथ work करना है और हम ने उसमे 5 points पर अगर हम लोग शूज को थोड़ा सा ऐसे खोलें stitches को बाहर निकालें तो यह देखें आप कि हमने 5 points पर weeds बनाने हैं तो हम लोगों ने इन 5 points पर weed stitch के लिए next round से हमने space छोड़के तो weed जो है वो अपना start करना है हम लोग weed का color जो है वो change करेंगे और यह five हमारे पास हैं अगर आप नहीं चाहते कि आप five में work करें अगर आप three stitches में work करना चाहरे हैं weed के लिए तो आप इन stitches को भी simple ऐसे बनाएंगे और आप यहां पर front पर सिरफ three stitches में weed पर work करेंगे हम लोग start करते हैं यह five का है तो मैं five का ही आप लोगों को guide करूंगी पहले हम ten stitches जो है वो chain one करके अब मैंने front post half dc करने हैं back post नहीं front post half dc अब हम लोग करेंगे one, two, two, three, four, five, six, seven, eight, nine और यह 10 यह 10 stitches में हम लोगों ने simple front post half dc work कर लिया है अब हम लोग next four front post dc करेंगे one, two, three, four और अगर किसी को याद रखने में मुश्किल होती है तो वो stitch marker यूज कर सकता है यहां पर हम लोग chain one करेंगे और हम लोग वीट के लिए space create करेंगे next four stitches में हम फिर से four half dc work कर लेंगे two, three, four, chain one, fix next four stitches में four half dc, one, two, three, four और हमारी हमने one space create की second space create की third की ऐसे ही fourth और fifth space create करेंगे और फिर मैं आपको में लास्ट space मेंने create की है और next four stitches जो हैं वो half dc के होंगे ऐसे हाँ पर 14 stitches बनते हैं लेकिन इन four को हम अलग से इसलिए काउंट करेंगे तो के आगे हमने stitches को decrease करना है तो यह stitches भी four stitches भी decrease में जाएंगे जबके हमारे ten ten जो sides के हैं जो हमारी टो की sides पर है वो decrease नहीं होंगे हम लोग decrease करेंगे यहां पर stitches को लेकिन जो यह area है हमारा हील का पीछे AD का इसको हम लोग decrease नहीं करेंगे यह हमारे ten यहां पर और ten यहां पर same stitches चलेंगे शूर्स में यह four होगे हमारे wheat के साथ के stitches जो decrease होंगे next ten stitches में फ्रेंट पोस्ट हाफ टीसी कंप्लीट करेंगे और हम लोग slip stitch करके जोईन करेंगे जी round complete करने के बाद मैंने first front post जो था उसकी उपर वाली chain में slip stitch करके जोईन कर दिया है और अब इस row में हमारा wheat stitch स्टार्ट हो जाएगा और हमें अपनी second color rule को ready रखना है यहां पर chain one करके मैं first stitch को जो है वो same उसी तरह front post half dc में convert करूंगी और total ten stitches को हम लोग जो है वो front post half dc में करेंगे complete जी यह 10 stitches में मैंने front post half dc complete कर लिया है next हमारे जो four stitches है उनको अभी यह start वाले जो four है इनको same हम अभी four में ही करेंगे four, eight three और जो last वाला four है वहां हम लोग इसको half complete करके तो छोड़ देंगे यहां मैं इसको छोड़ूंगी और यहां हम लोग अपना second color जो है वो लेंगे यहां पर हम लोग यह last stitch जो है वो हमारा complete हम करेंगे दोनों stitches के साथ यहां पर ऐसे मैं second color को भी ले लूँगी और यहां पर थोड़ी सी टेल लंबी चोड़ेंगे ताकि इसको अच्छे से बाद में secure कर सकें तो दोनों stitches को लेके तो मैं complete करूंगी last वाला इस chain one से पहले वाला जो stitch है और यहां पर जो light color है उसको मैं drop कर दूंगी यान को और यहां पर हम लोग अपना first wheat बनाएंगे तो wheat बनाने के लिए मैं यहां पर इसको three times करूंगी one two और three puff stitch हमने work करना है three times का और इसको हमने complete कर देंगे यहां पर chain one करेंगे इस stitch को मैं खेंचूंगी तो वो disappear हो जाएगा next wheat one two three यहां पर आपने जब wheat को complete करना है तो आपने इस stitch से complete करने के बाद यहां पर chain नहीं करनी फिर से हम लोग दोनों loops लेंगे और दोनों loops को लेकर हम लोग इस chain को complete करेंगे wheat की और यहां पर मैं यह dark color जो है इसको drop कर दूँगी और मैं फिर से light color लोगी और यहां पर मैं यह जो four stitches हैं इनको two में convert करूँगी यह और यह हो जाएंगे हमारे dc वाले stitch ठीक है जब हमने decrease करना है मैंने half complete किया dc का next dc का half complete किया और फिर इकठे complete कर दिया तो यह जो मेरे two half dc के stitches थे यह one dc में convert हो जाएंगे next में भी हम light color से ही work करेंगे यहां पर इस color को हम इसी तरह बैग पर छोड़ देंगे half front post dc complete किया second half front post dc complete किया और यहां पर आपने इस बात को याद रखना है कि हमारे पास आगे weed की chain space है तो हमने क्या करना है इस stitch को complete दोनों thread से करना है फिर से मैं दोनों thread ले लूँगी और इन दोनों thread से stitch को complete करूँगी ठीक है और complete करते साथ ही light color जो है stitch का उसको मैं drop कर दूँगी और dark color से हम लोग इस light color को बीच में center में हम रखेंगे और dark color से हम लोग puff complete कर लेंगे three times का जो कि हमारा एक weed का पार्ट बनेगा ये complete करने के बाद light color को हम लोग जब खैंचेंगे तो यहां पर से disappear हो जाएगा second weed हम लोग complete करेंगे three और इसको यहां complete करने के बाद जो हमने chain करनी है वो हमने दोनों stitches से करनी है यहां पर फिर से dark color को drop कर देंगे और two dc's together करेंगे और फिर two dc's together करेंगे और आप लोग इन दो को repeat करके देखेंगे वीडियो में यहां मैं यह row complete कर देती हूँ फिर हम लोग यहां पर half front post complete करेंगे second half front post complete करेंगे और इनको together कर देंगे next two stitches को भी half front post complete करेंगे dc का फिर half front post complete करेंगे और अब जब हमने करना है तो हमने third को भी दोनों thread को साथ लेके फिर करना है और यहां पर light को drop कर देना है और dark से puff बना लेना है one two three और यह tight फिर next one two three और यह complete half complete करेंगे हम puff को और change जो है वो हम दोनों threads के साथ complete करेंगे यहां पर dark को drop कर देंगे फिर से और फिर से हम लोग dc two together वाले stitches को करेंगे ठीक है next two front post dc's together हो जाएंगे और इसको complete हमने दोनों threads को लेके इकठे फिर करना है और यह कठे साथ ही हम light color को drop करके तो wheat बनाएंगे puff वाला और यह three times में इसको करूंगी chain one next two three और अब दोनों loops के साथ हम इसको complete करेंगे sorry यहां पर नहीं जब हम chain करेंगे तो हम दोनों loops के साथ करेंगे यहां पर अब हम chain दोनों loops के साथ करेंगे और फिर dark color को drop कर देंगे इस तरह work करके मैं यहां पर भी decrease करूंगी और last wheat बनाऊंगी और 10 फ्रेंट पोस्ट half DC complete करके यहां पर join कर देंगे यह मैंने complete कर लिया है और यह हमारा chain one वाला और यह front post half DC है यहां पर हम लोग इसको join करेंगे और यह हमारी जो chain है अंदर वो छुप जाती है और हमारा shoes पीछे से ठीक रहता है यह first part था हमारे shoes का और आप लोग जो है वो चैनल को like करें subscribe करें और आगे bell icon को share कर दें ताकि आपको आने वाली videos के बारे में notification मिलता रहे और मेरे channel को जो है वो promote भी कर दें ताकि ने से ने चीज़ें आप लोगों को सेखने को मिलें और यहां पर इस thread को भी मैंने cut कर दिय है जब हम लोग second row करेंगे wheat stitch की तो हम लोग फिर से joining करेंगे और यहां पर और इस तरह हम लोगोंने three times wheat बनाने हैं और thread को join करना है अब यह part जो है वो complete हो गया है second part जो है वो हम लोग next round में इंशाला करेंगे